नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे lesson number 11 ancient India and the world का questionandanswer. तो देखिए यहाँ पर नंबर वन क्या है, नेम द फॉलोइंग। इसमें फर्स्ट वन है places where articles made in Rome were found. तो इसका आंसर देखिए इसमें क्या आएगा, कोल्हापुर एंड अरिकमेडु इन तमिलनाडु। ठीक है, फिर यहाँ पर second, a new style of art that emerge during the Kushana period in India. तो इसमें क्या आएगा, गंधार स्टाइल ऑफ आर्ट। फिर यहाँ पर थर्ड क्या है, the language of the books Mahavamsa and Dipavamsa. तो इसमें क्या आएगा, पाली लैंग्वेज। ठीक है, फिर यहाँ पर fourth, a country to which Buddhism had spread in the ancient period. इसमें क्या आएगा, श्रीलंका। ठीक है, फिर यहाँ पर देखिए सेकंड क्या है, थिंक एंड एक्सपांड। इसमें नंबर वन है Indian culture had an impact on South East Asia. तो देखिए यहाँ पर हमने इसका आंसर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ से लेकर के यहाँ तक। ठीक है, अब उसके बाद यहाँ पर सेकंड क्या है, the spread of Buddhism in China became easier. तो देखिए बच्चों इसका आंसर हमने यहाँ पर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक। फिर उसके बाद यहाँ पर थर्ड है, what would you do if you are encouraged in your favourite hobby. तो इसका आंसर देखिए यहाँ पर हमने लिखा हुआ है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक। फिर उसके बाद यहाँ पर जो फोर्थ क्वेश्चन है ना, ये देखिए ये जो फोर्थ क्वेश्चन है ना, ये आपको खुद से करना है, आप अपनी टेक्स्ट बुक में देख लीजिएगा इसको। यहाँ पे मैंने इसका आंसर नहीं दिया है, ये आपको खुद से करना है। अब यहाँ पर नंबर फाइव है फाइंड आउट मोर अबाउट। इसमें फर्स्ट वन है the Gandhara style of art. तो देखिए बच्चों इसका आंसर हमने लिखा है यहाँ से लेकर के यहाँ तक। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर सेकंड क्या है, द सिल्क रूट। तो इसका आंसर है यहाँ से लेकर के यहाँ तक। अब यहाँ पर सिक्स जो क्वेश्चन है ना, mark the countries of South East Asia mention in the chapter on an outline map. तो ये भी आपको खुद से करना है। ठीक है, इसका भी आंसर मैंने नहीं दिया है। क्वेश्चन नंबर फोर और क्वेश्चन नंबर सिक्स ये आपको खुद से करना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर हमारा लेसन नंबर 11 का question answer कंप्लीट होता है। और अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.